नमस्कार, राधे राधे, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का। आज ये उपन्यास की वन लाइनर की पहली class है और सुबह छः बजे ये class लाइव है। तो बहुत लोग नहीं जुड़ पाएंगे, जो जुड़ेंगे वो देखेंगे, बहुत लोग बाद में भी देखेंगे, पर ये class आप लोगों के लिए बहुत उपयोगी होने वाली है। और बहुत लोगों को सुबह काम भी करना होता है, तो आप काम करते करते भी सुन सकते हैं, ब्लूटूथ लगा के, ज़्यादा लंबी class नहीं होगी। या आप फ्री हैं तो ध्यान से बैठ के सुनिए और लिखिए इसे, और सुन सकते हैं आप। सुनेंगे तो सौ डेढ़ सौ उपन्यास हम देखेंगे, कम से कम सौ देखेंगे वन लाइनर के रूप में, क्योंकि उपन्यास बड़ी विधा है और उपन्यास से प्रश्न भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, चाहे कोई भी कोई भी एग्ज़ाम हो, हर जगह पूछे ही जाते हैं। तो उपन्यास को हम ऐसे एक लेखक का पढ़ते हैं कि इनके इतने उपन्यास है तो हमें लगता है कि याद है, पर उसी में से बीच से उठा के पूछ ले कि चलिए बताइए औरत किसका उपन्यास है, अब हम भटक जाते हैं। पर जब शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास हम सभी पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि सब याद है, पर जब वही हमारे सामने ऐसे आता है तो हम वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं, है ये किसका। तो उपन्यास को याद करने का मुझे तो यही तरीका बेहतर लगता है कि आप वन लाइनर, उपन्यास का वन लाइनर बनाएं और याद करें। तो मैंने पूरे उपन्यास को छांट के वन लाइनर के रूप में बना दिया है और आप लोगों के सामने ये प्रस्तुत भी है। तो आप लोग कहते हैं ना, रचनाएं नहीं याद होती हैं, उपन्यास, कहानी, नाटक याद नहीं होता है। अब याद होगा। अब आप देखिए, एक बार देखिए, दो बार देखिए, याद हो जाएगा, इसकी गारंटी है। और इसमें से बहुत आप लोगों को पता होगा, जो पता है कोई बात नहीं, जो नहीं पता है उसे नोट करें। थोड़ा सा भी डाउट है उसे आप भी मेरी तरह कॉपी बनाइए और नोट करिए, बेनिफिट लीजिए इसका। और हाँ, class को सभी के यहाँ शेयर ज़रूर करिए, जितने लोग देखेंगे आ, हमें लगेगा कि हाँ ये class लोगों को पसंद आ रही है, सब देख रहे हैं, तो फिर हम आगे इसे कंटिन्यू रखेंगे। ठीक, आ, तो चलिए शुरू करते हैं। नंबरिंग नहीं किया है मैंने, पर हर पेज पे पच्चीस उपन्यास हैं और ऐसे हमारे सौ डेढ़ सौ उपन्यास, सौ देखेंगे हम, ज़्यादा नहीं, सौ उपन्यास डेली हम देखेंगे, ऐसे ना ख़त्म हो जाएगा। फिर कहानी देखेंगे, नाटक देखेंगे, निबंध देखेंगे, फिर रचना कहीं से भी पूछे पेपर में, कुछ भी पूछे, कॉन्फिडेंस रहेगा आपको, आप सही करके आएंगे। तो पहला है अंगूठी का नगीना। अंगूठी का नगीना किसका उपन्यास है? किशोरी लाल गोस्वामी का। और सुबह का टाइम पढ़ने के लिए सबसे बेस्ट है, छः बजे आप सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो अंगूठी का नगीना जो उपन्यास है किशोरी लाल गोस्वामी का है। राधाकांत जो उपन्यास है ब्रजनंदन सहाय का। रंग में भंग जयराम दास गुप्त का उपन्यास है। लाल चीन उपन्यास ब्रजनंदन सहाय। वीरमणि मिश्र बंधु का, वीरमणि मिश्र बंधु का उपन्यास है। भूतनाथ अधूरा उपन्यास है देवकी नंदन खत्री का।
बेकसूर को फांसी उपन्यास है गोपाल राम गहमरी का। बेकसूर को फांसी किसने लिखा है? गोपाल राम गहमरी ने। फिर है माँ, माँ उपन्यास है कौशिक का। एकाकिनी, एकाकिनी उपन्यास है श्रीनाथ सिंह का। मंगल प्रभात, मंगल प्रभात उपन्यास है हृदयेश का। पुरुष और नारी, पुरुष और नारी किसका है? राधिका रमण प्रसाद सिंह का। उलझन, उलझन उपन्यास है श्रीनाथ सिंह का, जिनका एकाकिनी था। गोद है, गोद उपन्यास है सियाराम शरण गुप्त का। प्रभावती उपन्यास है निराला का। किसका है? प्रभावती निराला का है। अपने अपने अजनबी उपन्यास अज्ञेय का है 1961 में। अनाम स्वामी, अनाम स्वामी उपन्यास जैनेन्द्र का है। लज्जा उपन्यास इलाचंद्र जोशी का है। बाहर भीतर उपन्यास डॉक्टर देवराज का। निरूपमा उपन्यास निराला का। निर्वासित, निर्वासित उपन्यास इलाचंद्र जोशी का। प्रेमा, प्रेमा उपन्यास प्रेमचंद का। व्यतीत, व्यतीत उपन्यास जैनेन्द्र का है, विवर्त व्यतीत। फिर है व्याभिचार, व्याभिचार जो उपन्यास है ये चतुरसेन शास्त्री का है। दिल्ली का दलाल, दिल्ली का दलाल उपन्यास उग्र का है। वह फिर नहीं आई, तो ये आप लोगों को थोड़ा नहीं याद होगा। वह फिर नहीं आई, और ये उपन्यास भगवती चरण वर्मा का है, ध्यान देना है, पूछा जा सकता है। वह फिर नहीं आई, भगवती चरण वर्मा। एक रात का नरक उपन्यास अश्क जी का है। एक रात का नरक अश्क ने लिखा है। पतिता की साधना भगवती प्रसाद वाजपेयी का है। चढ़ती धूप उपन्यास अंचल का है। और पिया, पिया उपन्यास उषा देवी मित्रा का। ध्यान से सुनिए, समझिए आपने ऑडियो ऑन कर दिया है और वो ऑडियो आपको उपन्यास पढ़ के सुना रहा है, आपको ध्यान से सुनना है, ठीक। कमेंट हो ना हो उसके लिए परेशान नहीं होना है, क्योंकि यहाँ प्रश्न तो हो नहीं रहा है। तो ईमानदारी से पूरी क्लास को सुनना है, लिखना है। एक बार ना दो बार सुनिए, तीन बार सुनिए, याद हो जाना चाहिए पूरा आपको, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। पतिता की साधना भगवती प्रसाद वाजपेयी, चढ़ती धूप अंचल, पिया उषा देवी मित्रा। अब है सेकंड पेज पे अनंतर, अनंतर उपन्यास जैनेन्द्र का है। वेश्या पुत्र उपन्यास ऋषभ चढ़ जैन का है। काले फूल का पौधा लक्ष्मी नारायण लाल का। हीरक जयंती उपन्यास नागार्जुन का। चीवर, चीवर रांगे राघव का। मशाल, मसाल उपन्यास भैरव प्रसाद गुप्त का है और मसाल हमने देखा था निबंध बेनीपुरी का।
और उपन्यास भैरव प्रसाद गुप्त का। नागफनी का देश उपन्यास अमृत राय का। तीन वर्ष तीन वर्ष उपन्यास भगवती चरण वर्मा का। चलते चलते उपन्यास भगवती प्रसाद वाजपेयी का। धरती की आंखें उपन्यास लक्ष्मी नारायण लाल का। गदर गदर मैं पूछती हूँ ना आठ बजे वन लाइनर में। गदर उपन्यास ऋषभ चरण जैन का। आखिरी दाव आखिरी दाव भगवती चरण वर्मा। नई इमारत अंचल। वचन का मोल उषा देवी मित्रा। वचन का मोल उषा देवी मित्रा। हरा समंदर गोपी चंदर लक्ष्मी नारायण लाल। पूर्णाहुति चतुरसेन शास्त्री का है। किसका है पूर्णाहुति उपन्यास? चतुरसेन शास्त्री। ये भी आप लोगों के लिए थोड़ा सा नया होगा तो नोट कर सकते हैं। पूर्णाहुति चतुरसेन शास्त्री, जो याद होगा उस पर भी ध्यान देना है विशेष रूप से, क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं। इमरतिया इमरतिया उपन्यास नागार्जुन का है। अंधेरे के जुगनू रांगेय राघव का। किसका है अंधेरे के जुगनू? रांगेय राघव का है। गंगा मैया भैरव प्रसाद गुप्त का। अपने खिलौने भगवती चरण वर्मा का। सितारों का खेल अश्क का। उल्का उल्का मरुप्रदीप ये सब अंचल के उपन्यास हैं। मन वृंदावन मन वृंदावन उपन्यास लक्ष्मी नारायण लाल का है। दो किनारे दो किनारे उपन्यास चतुरसेन शास्त्री का है। पक्षी और आकाश उपन्यास रांगेय राघव का है। सुख दुख अमृत राय का है। सुख दुख उपन्यास अमृत राय। सुन्नर पांडे की पतोहू अमरकांत का है। सफेद घोड़ा लाल सवार हृदयेश का है। सिंह सेनापति राहुल सांकृत्यायन का। थके पांव भगवती चरण वर्मा का। जंजीरे और नया आदमी भैरव प्रसाद गुप्त का। अमिता अमिता यशपाल का है। युवराज चुंडा भगवती चरण वर्मा का। युवराज चुंडा भगवती चरण वर्मा। फिर है तीसरा पेज पे मास्टर साहब। मास्टर साहब उपन्यास ऋषभ चरण जैन का है। सरकार तुम्हारी आंखों में उग्र का। अप्सरा का श्राप यशपाल का। कुंभी पाक कुंभी पाक नागार्जुन का। हाथी के दांत हाथी के दांत उपन्यास अमृत राय का है। बांधो न नाव इष्ठाव उपन्यास अस्क का है। टूटते बंधन उपन्यास भगवती प्रसाद वाजपेयी का। आत्मदाह उपन्यास चतुरसेन शास्त्री का। बाबा बटेसर नाथ उपन्यास नागार्जुन का। घरौंदे घरौंदे उपन्यास रांगेय राघव का। रेखा रेखा भगवती चरण वर्मा का। निमिषा उपन्यास अस्क का। निमिषा अस्क। कनाट प्लेस लक्ष्मी नारायण लाल। सत्याग्रह ऋषभ चरण जैन का उपन्यास।
जब आवेगी काली घटा रांगेय राघव, सती मैया का चौरा भैरव प्रसाद गुप्त, बीज अमृत राय, भटियाली भी अमृत राय का उपन्यास है, कड़िया भीष्म साहनी का, एक नन्ही कंदील अश्क का, मनुष्य और देवता भगवती प्रसाद वाजपेयी का, मरु प्रदीप अंचल का, मरु प्रदीप अंचल का, बसंत की प्रतीक्षा लक्ष्मी नारायण लाल का, जी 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 उग्र का, मंदिर की नर्तकी चतुरसेन शास्त्री का, भाई ऋषभ चरण जैन का। भाई किसका उपन्यास? ऋषभ चरण जैन। क्यों फंसे, क्यों फंसे यशपाल का, नई पौध नागार्जुन का, बंदूक और बीन रांगेय राघव का, कालिंदी भैरव प्रसाद गुप्त का उपन्यास है, कालिंदी भैरव प्रसाद गुप्त। धुआं धुआं अमृत राय का, बसंती भीष्म साहनी का और बीच की दीवार अमरकांत का उपन्यास है। फिर है दुखन लागे नैन, दुखन लागे नैन उषा देवी मित्रा का है, यहाँ लिखा नहीं गया है किसका है, उषा देवी मित्रा का। सोमनाथ उपन्यास चतुरसेन शास्त्री का, चांदनी रात उपन्यास ऋषभ चरण जैन का, अंतिम अध्याय भैरव प्रसाद गुप्त का, आकाश पक्षी उपन्यास अमरकांत का, यादों का पहाड़ जगदीश चंद्र का, छठा तंत्र बद्दी उज्जमा का, दुराचार के अड्डे ऋषभ चरण जैन का, धुप्पल भगवती चरण वर्मा का, देशद्रोही यशपाल का, खुदीराम अमरकांत का, हिम्मत जौनपुरी राही मासूम रजा का, आधा पुल जगदीश चंद्र का, अपुरुष अपुरुष बद्दी उज्जमा का और धार धार संजीव का उपन्यास है। आज और अभी, आज और अभी भगवती प्रसाद वाजपेयी का, राई और पर्वत रांगेय राघव का, किसका है राई और पर्वत? रांगेय राघव का। ग्राम सेविका अमरकांत का, असंतोष के दिन राही मासूम रजा, मुट्ठी भर कांकर जगदीश चंद्र, एक कहानी अंतहीन हृदयेश का, हम सब मनसा राम, हम सब मनसा राम मुद्रा राक्षस का, कटा हुआ आसमान जगदम्बा प्रसाद दीक्षित का, सावधान नीचे आग है ये संजीव का उपन्यास है।
जहरवाद, जहरवाद अब्दुल बिस्मिल्लाह का। कचनार, कचनार है वृंदावन लाल वर्मा का। यशोधरा जीत गई रांगेय राघव का। एक चूहे की मौत बद्दी उज्जमा का। साढ़, साढ़ उपन्यास हृदयेश का है। मेरा नाम तेरा नाम मुद्रा राक्षस का। किसका है? मुद्रा राक्षस का। अग्नि बीज मार्कंडे का है। मुखड़ा क्या देखे अब्दुल बिस्मिल्लाह का। और चाणक्य है भगवती चरण वर्मा का। मुखड़ा क्या देखे अब्दुल बिस्मिल्लाह, चाणक्य भगवती चरण वर्मा, अग्नि बीज मार्कंडे, मेरा नाम तेरा नाम मुद्रा राक्षस। साठ हृदयेश का है, ध्यान देना है। चलिए आते हैं पांचवें पेज पे। हमने सौ उपन्यास कंप्लीट कर लिया, हमने एक सौ बीस देख लिया तेरह चौदह मिनट में। तो जिनको याद नहीं होगा, पहली बार पढ़ रहे होंगे तो वो घबराएंगे नहीं, ठीक। जैसे जिनको याद होगा, जो पढ़े होंगे उपन्यास, रिवीजन उनको बस करना होगा, उनके लिए तो अति उत्तम है। पर जो नहीं पढ़े होंगे उनके लिए भी बहुत बेस्ट है ये, क्योंकि आपके सामने रचनाएं आ रही हैं ना, आप नोट करिए, मेहनत करना सीखिए, नोट करिए। नोट तो सब करना चाहिए, जैसे मैं नोट की हूँ, कापी बनाई हूँ, आप भी एक कापी लीजिए और नोट बनाइए। मैं आपको वन लाइनर उपन्यास, कहानी, नाटक, निबंध सब चीज़ का मिलेगा, ठीक। तो आप भी नोट करिए, एक बार नहीं दो बार देखिए, जो नए हैं तीन चार बार सुनिए, पंद्रह बीस मिनट की क्लास होगी, जितनी बार सुनेंगे आपको याद हो जाएगी रचनाएं, बिल्कुल एक एक रचनाएं आपके माइंड में सेट हो जाएंगी। तो इसीलिए आप ध्यान से इसको सुनिए। तो चाणक्य हमने देखा भगवती चरण वर्मा का, ठीक। और इसके बाद हम देखेंगे दिव्या। दिव्या उपन्यास यशपाल का है। राह न रुकी रांगेय राघव का। सुखजीवी, सुखजीवी अमरकांत का। दिल एक सादा कागज, दिल एक सादा कागज राही मासूम रजा लिखी है। और टुंडा लाट किसका है? तो टुंडा लाट जगदीश चंद्र हैं, दलित उपन्यासकार। छाकों की वापसी, छाकों की वापसी बद्दी उज्जमा का है। किसका है? बद्दी उज्जमा का है छाकों की वापसी। दंडनायक, दंडनायक है हृदयेश का। टूटे कांटे वृंदावन लाल वर्मा ने लिखा है, टूटे कांटे। फिर है मुझे मालूम न था, मुझे मालूम न था उपन्यास भगवती प्रसाद वाजपेयी का है, पतिता के साधना वाले हैं। और दंत कथा, दंत कथा तो अब्दुल बिस्मिल्लाह जी का है। मधुर स्वप्न तो राहुल सांकृत्यायन का है। एकदा नैमिषारण्य अमृतलाल नागर का। किसका है एकदा नैमिषारण्य? अमृतलाल नागर।
फिर है अभिज्ञान। अभिज्ञान उपन्यास नरेंद्र कोहली का है। धरती मेरा घर रांगेर नहीं, धरती मेरा घर जगदीश चंद्र का है। किसका है? जगदीश चंद्र का, ध्यान देना है। धरती मेरा घर, टुंडा लाट, घास गोदाम सब जगदीश चंद्र के उपन्यास हैं। फिर है सीन पचहत्तर राही मासूम रजा का। सीन पचहत्तर किसका है? राही मासूम रजा का। जंगल के फूल है राजेंद्र अवस्थी का। किसका है? जंगल के फूल राजेंद्र अवस्थी का है। इंपॉर्टेंट है ये। किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई शैलेश मटियानी का। किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई किसका है? शैलेश मटियानी ने लिखा है। फिर है इसके बाद कटरा बियारजू राही मासूम रजा का है, बड़ा फेमस उपन्यास है इलाहाबाद के जीवन पे। तो कटरा बियारजू राही मासूम रजा। धरती धन ना अपना, तो धरती धन ना अपना जगदीश चंद्र का है। भगोड़ा, भगोड़ा उपन्यास मुद्रा राक्षस का है। किसका है? मुद्रा राक्षस का। तो ध्यान देना है, मुद्रा राक्षस का है। आ, फिर है सेमल का फूल। सेमल का फूल मार्कंडे का है। किसका है? मार्कंडे का। फिर है अपना मोर्चा काशीनाथ सिंह का। अपना मोर्चा काशीनाथ सिंह। हमने अभी देखा धरती मेरा घर, तो नहीं, धरती मेरा घर मेरे मुंह से सही निकला था और रांगेय राघव का ही है, जगदीश चंद्र का नहीं है। ठीक, इनका है धरती धन्ना अपना, धरती धन्ना अपना जगदीश चंद्र का है और धरती मेरा घर रांगेय राघव का है। आपके सारे डाउट यहीं दूर हो जाएंगे। एक आध दो होगा तो वो मैं हूँ ना, मैं उसको सही कर दूंगी, आप लोग टेंशन ना लें। लिखने में कहीं मिस्टेक हो जाता है तो वो एक आध दो मिलेगा, पर उससे आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगी क्योंकि फिर सही हो जाएगा वो। तो धरती मेरा घर रांगेय राघव का, धरती धन्ना अपना जगदीश चंद्र का, सेमल का फूल मार्कंडे का, अपना मोर्चा काशीनाथ सिंह का, सर्कस संजीव का, भुवन विक्रम वृंदावन लाल वर्मा का, पीढ़िया अमृतलाल नागर का, कठपुतली के धागे आनंद प्रकाश जैन का, बेकसी का मजार प्रताप नारायण श्रीवास्तव का, पड़ी पुत्री सोमा, पड़ी पुत्री सोमा राजीव सक्सेना का है। बहुत अच्छा उपन्यास है पड़ी पुत्री सोमा। आखिरी आवाज, आखिरी आवाज रांगेय राघव का है। किसका है? आखिरी आवाज रांगेय राघव का। आखिरी दाव भी है, आखिरी दाव भगवती चरण वर्मा का है। कभी न छोड़े खेत जगदीश चंद्र का है। प्रपंच तंत्र मुद्रा राक्षस का, जय यौधेय राहुल सांकृत्यायन का है और दीक्षा उपन्यास नरेंद्र कोहली का।
हमने डेढ़ सौ के करीब 140 उपन्यास के प्रश्न देख लिए मात्र 18-19 मिनट में। तो इसे कहते हैं फास्ट रिवीजन। और जो नए होंगे वो भी तैयार कर सकते हैं, घबराना नहीं है, पढ़ने के तरीके हैं। आप बस जो बताया जा रहा है, जो क्लास मिल रही है, ईमानदारी से उसे करिए, इधर उधर कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। जितनी प्रैक्टिस, जो चीज़ें चाहिए सब आपको यहाँ मिल जाएंगी। अभी एक दस बजे व्याकरण की होगी, फिर बारह बजे जो हमने बताया कि नया शुरू किया है वन लाइनर का टॉप हंड्रेड क्वेश्चन होगा, दस पंद्रह मिनट बीस मिनट में वो भी होगा, हंड्रेड होगा, वो मिक्स रहेगा हर जगह से। और ये तो हम वन लाइनर लेके चल रहे हैं विधाएँ तैयार करने के लिए, ताकि आपकी जो विधा है वो तैयार हो जाए। तो अगर आप लोग चाहते होंगे तो हो जाएगी, सीखिए। और क्लास कैसी लगी कमेंट में क्लास ख़त्म हो जाएगी तो बताइएगा, अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा, कोई सुझाव हो वो भी दीजिएगा, और अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल का प्रसार करें। आप लोगों ने क्लास देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। सुप्रभात, आपका दिन मंगलमय हो। पढ़ाई के साथ दिन की शुरुआत हुई है, दिन अच्छा ही जाएगा। ठीक, तो मिलते हैं अगले क्लास में। आज के लिए इतना ही।